Good evening dear students. So today we are doing this chapter 11 of maths, that is jugs and mugs. हमने पेज नंबर 156 तक पढ़ लिया था, अब हम उसके आगे कंटिन्यू करेंगे। So this is whose jug holds more. ठीक है, ये हेडिंग है आपकी, मतलब किसका जग ज़्यादा होल्ड कर रहा है। ठीक है, तो what are Naima and Jeetu doing. ये गर्ल है एक नाइमा और ये बॉय है जीतू। तो पूछ रहे हैं what they are doing, they are filling their jugs with water. ये उन दोनों के पास jugs हैं और वो क्या कर रहे हैं, उसमें पानी फिल कर रहे हैं। Then if Naima pours one glass of water in her jug it looks like this. अगर नाइमा ये एक ग्लास पानी इस जग में डाल रही है तो वो इस तरीके से दिख रहा है। ठीक है, इस तरीके से आपको शो हो रहा है वो जो पानी डाल रही है। Then Naima thinks she will have to pour around 3 glasses of water to fill the jug. अब वो सोच रही है ऐसे 3 ग्लास पानी मुझे डालना पड़ेगा तब मेरा जग फिल हो जाएगा पूरा। ठीक है, तो आप क्या सोचते हैं, what do you think, is she is right और नॉट? देखिए यहाँ पे ये हाफ फिल्ड भी नहीं है जग, हाफ फिल्ड अराउंड यहाँ पे होगा, मतलब ये 1/3 करीबन फिल्ड है। ठीक है, तो इसको 3 ग्लासेस ऐसे ही डालना पड़ेगा। ये 1 ग्लास इसने पानी पोर किया है, सेकेंड ग्लास डालेगी तो यहाँ तक पानी आएगा और थर्ड ग्लास डालेगी वो पोर करेगी तो यहाँ तक पानी आ जाएगा ऊपर तक। ठीक है, तो आप आंसर में क्या लिखेंगे, I think she is right, she will have to pour around 3 glasses of water to fill the jug. उसको अराउंड 3 ग्लासेस पानी डालना पड़ेगा to fill the jug. Okay, अब if Jeetu pours 1 glass of water in his jug it looks like this. अगर जीतू, ये जो बच्चा है, ये एक ग्लास पानी डालता है इसके जग में तो इस तरीके से कुछ दिखता है। ठीक है, अब देखिए इसका जग थोड़ा सा छोटा था और इसका जग थोड़ा सा बड़ा है, तो whose jug holds more water. अब देखिए किसके जग में ज़्यादा पानी आएगा, आपको देख के ही पता चल रहा है कि इसका जग जो है थोड़ा सा छोटा है, इसका जग जो है थोड़ा सा बड़ा है, तो Jeetu's jug holds more water. Okay, now next question is how many glasses of water do you think Jeetu should pour to fill his jug. उसे जीतू को कितने ग्लासेस पानी डालना पड़ेगा इस पूरे जग को फिल करने के लिए। देखिए इसका भी 1 है, ये सेकंड और ये थर्ड, या तो उसको 3 या 4 ग्लासेस ऑफ वाटर आप अंदाज़ा से सोच के, ठीक है, ये एक्टिविटीज़ आप अपने घर पे भी परफॉर्म कर सकते हैं। एक जग लीजिए, एक ग्लास लीजिए, अब उससे देखिए कि आपको कितना, उस ग्लास के अकॉर्डिंगली आपको कितना पानी लग रहा है उस जग को पूरा फिल करने में। 2 ग्लासेस, 3 ग्लासेस, 4 ग्लासेस, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने लिखा है 4 glasses of water. Now next question, if if Jeetu pours 1 more glass of water His jug will be around dash full. अगर जीतू ने यहाँ तक तो पानी भरा हुआ है, अगर उसने एक ग्लास पानी और डाला, इसमें एक ग्लास पानी और डाल दिया तो वो कितना फुल हो जाएगा, ये जग हाफ फुल हो जाएगा। ठीक है, हाफ या मोर देन हाफ वो जग फुल हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, सो ये आप अपनी बुक में फिल करिएगा। Now next is holding capacity. यहाँ पे कुछ चीज़ें दी हुई हैं आपको, लीटर और मिलीलीटर, ठीक है, जो कि हमने पढ़ा था, वो सोच के आपको उनकी कैपेसिटी बताना है। अ ग्लास ऑफ मिल्क, ठीक है, मम्मा आपको मिल्क का ग्लास देती हैं तो उसमें क्या आएगा, लीटर्स में मिल्क आएगा या मिलीलीटर्स में? मिलीलीटर्स में। Okay, nail polish in a bottle, बहुत छोटा सा नेल पॉलिश का बॉटल होता है, उसमें कितना आएगा, मिलीलीटर में। Okay, then medicine in a syringe, syringe ज़्यादा बड़ी नहीं होती है, छोटी सी होती है, तो उसमें भी मिलीलीटर्स में ही आपकी मेडिसिन आएगी। ठीक है, अब बकेट फुल ऑफ वाटर, पूरी एक बकेट है, ठीक है, जिसमें पूरा पानी भरा हुआ है, तो वो काय में आएगी, लीटर्स में, full of water. Then petrol filled, petrol filled in a car, अब आप कार में भी पेट्रोल आपके पापा फिल करवाते हैं तो वो भी क्या होता है, लीटर्स में हम फिल करवाते हैं। Okay, water in a storage tank, अब स्टोरेज टैंक्स बहुत बड़े बड़े होते हैं तो उसमें भी हमें काय में पानी चाहिएगा, लीटर्स में। ठीक है, a sachet of ketchup, ketchup का छोटा सा सैशे, मतलब छोटे से जो पाउचेज आते हैं, है ना, पिचकूज जो आप बोलते हो, वो उसमें कितना होता है, मिलीलीटर्स में क्वांटिटी होती है। Okay, this was all for today.